Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video में हमने राजस्थान के वस्त्र के संबंध में सभी क्वेश्चन कर लिए थे, तो आज के वीडियो में हम करेंगे राजस्थान के आभूषण। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आपकी REET हो, 2nd grade हो, फर्स्ट ग्रेड हो, पटवार हो, आरएएस हो, वहां तक आपके यही क्वेश्चन जो है वो आभूषण से संबंधित पूछे जाएंगे। तो आपको वीडियो बहुत अच्छे से देखना है। लास्ट वीडियो यदि नहीं देखे हैं तो उनको भी देखिएगा और हो सके तो वीडियो को लाइक भी करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 31, बोर बोरला, रखड़ी, टिकड़ा आदि आभूषण पहने जाते हैं। बोर बोरला, रखड़ी, टिकड़ा आदि आभूषण पहने जाते हैं कहाँ पर? सिर पर। धमनियों, थेणियों, मुठिया आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये आभूषण जो है वो गले में पहने जाते हैं, कंठ पर पहने जाते हैं। थमनियों, ढेणियों और मुठिया, याद रखिएगा। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाएंगे। एक, अ, इसमें से थमनियों, ढेणियों और मुठिया लिख दिया जाएगा और एक जो है अलग से ऑप्शन डाल दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इसमें कंठ का आभूषण नहीं है। तो इसीलिए आपको सारे आभूषणों के नाम याद रहने चाहिए। तुलसी, हालरो और हांसली, ये आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तुलसी, हालरो और हांसली, तो ये पहने जाते हैं कंठ में, गले में, ठीक है। नेक्स्ट है 34, कर्णफूल, पीपल पत्रा, छैला, लटकन, ये सभी आभूषण पहने जाते हैं। कर्णफूल, पीपल पत्रा, छैला, लटकन, तो ये सभी इजी हैं, ये याद हो सकेंगे, ये कान के आभूषण हैं। कंकन, मोकड़ी, कातरिया, नौगरी आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? कंकन, कंकन, मोकड़ी, कातरिया और नोगरी, ये सभी आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये सभी हाथ पर पहने जाते हैं। नेक्स्ट है 36 क्वेश्चन, हथपान, बींटी, छड़ा आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? हथपान, बींटी, छड़ा आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये अंगुलियों में पहना जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, तो जो आभूषण के नाम आपको याद नहीं है उन क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से ही लिख लें, जहां भी लिख रहे हैं इनको नोट डाउन कर रहे हैं, ठीक है। बार-बार वीडियोस को देखिए ताकि आपको ये चीजें जो है वो याद हो सके। पायल, कड़ा, लंगर, पायजेब आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये नाम से ही पता लग रहा है, ये सभी पैरों में पहने जाने वाले आभूषण हैं। नथ, बेसर, बारी, भोगली आदि आभूषण पहने जाते हैं। नथ, बेसर, बारी और भोगली, ये सभी आभूषण पहने जाते हैं नाक पर। तो देखिए, अ, जो सोच रहे हैं आप कि ये सभी तो हमें आते ही हैं, लेकिन एक भी आप आभूषण के नाम याद नहीं करें और वही आपके एग्जाम में आ जाए। जैसे पूछ लिया जाए कि भोगली जो है वह कहाँ पर पहना जाता है, ऑप्शन नाक पर, कान पर, हाथ पर, अंगुलियों पर, तो याद नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि भोगली जो है वह हम लोगों ने आम नहीं सुना होता है, तो याद रखना है नथ, बेसर, बारी, भोगली ये सभी आभूषण पहने जाते हैं नाक पर। कंदोरा व करधनी आदि आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? कंदोरा व करधनी, तो ये सभी आभूषण कमर में पहने जाने वाले आभूषण हैं। दांतों में सोने के पत्थर की खोल बनाकर चढ़ाई जाती है, जिसे क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहा जाता है? इसे रखन कहा जाता है। दांतों में सोने की पत्थर की खोल बनाकर चढ़ाई जाती है, जिसे रखन कहा जाता है। किसी स्त्री द्वारा दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाना क्या कहलाता है? किसी स्त्री द्वारा दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाना क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर है चूम्प। ठीक है, याद रखिएगा, दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाना क्या कहलाता है? चूम्प। नेक्स्ट है क्वेश्चन 42, ठुस्सी आभूषण कहाँ पहना जाता है? ठुस्सी आभूषण जो है वह कहाँ पहना जाता है? तो यह पहना जाता है गले में, कंठ में। टोटी, अंगूठिया, फूल झुमका, लटकन, ये कभी, ये सभी आभूषण जो है वह कहाँ पहने जाते हैं? तो हमें पता है कि फूल झुमका, लटकन जो है वह कानों में पहना जाता है। इसी तरीके से टोटी अंगूठिया याद रखिएगा, ये भी कानों में पहना जाने वाला आभूषण है। मोकड़ी, चांट, चूड़ी, गोखरू, कातरिया आदि आभूषण पहने जाते हैं। तो यहाँ पर चूड़ी जो है वह हमें याद रहता है, और इसके अलावा मोकड़ी, चांट, गोखरू, कातरिया, मोकड़ी, चांट, गोखरू, कातरिया, ये सभी आभूषण कहाँ पहनते हैं? हाथों पर। नेक्स्ट है 45 क्वेश्चन, नाक पर पहने जाने वाला आभूषण है। नाक पर पहने जाने वाला आभूषण कौन सा है? कांटा, चूनी, चोप, भंवरकड़ी और भोगली। ठीक है, भोगली हमने पहले भी देखा। कांटा, चूनी, चोप, भंवरकड़ी और भोगली, ये सभी नाक पर पहने जाने वाले आभूषण हैं। तो देखिए कितने सारे आभूषण जो है वह स्त्रियां धारण करती हैं। दामड़ा आभूषण पहना जाता है। दामड़ा आभूषण पहना जाता है, यह कहाँ पहनते हैं? अंगुली में। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके पूछा भी जा चुका है कि दामड़ा आभूषण कहाँ पहना जाता है? अंगुली पर। नेक्स्ट है 47 क्वेश्चन, सरी आभूषण पहना जाता है। सरी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो क्या आपको याद है सरी आभूषण कहाँ पहनते हैं? तो देखिए इसका आंसर है गले पर। सरी गले पर पहना जाता है। मांदलिया आभूषण पहना जाता है। मांदलिया कहाँ पहना जाता है? तो यह कंठ या गले पर पहना जाने वाला आभूषण है।
लाख से निर्मित चूड़ी कहलाती है। लाख से निर्मित चूड़ी क्या कहलाती है? तो इसे कहते हैं मोकड़ी। मोकड़ी किसे कहते हैं? लाख से निर्मित चूड़ी को। क्वेश्चन 50 है, कांच से निर्मित चूड़ी कहलाती है। तो कांच से निर्मित चूड़ी जो कि आप लोगों ने आम सुनी भी होगी, तो इस चूड़ी को कहते क्या है ये आप जान लीजिए, कातरिया। क्या कहते हैं? कातरिया। मुरकिया पहनी जाती है। तो मुरकिया जो है वह पुरुषों के द्वारा पहना जाने वाला आभूषण है, ये पहनी जाती है कानों पर। नेक्स्ट है 52 क्वेश्चन, बच्चों के कान छिदवाकर कानों में जस्ते का कौन सा आभूषण पहनाया जाता है? तो बच्चों की बात हो रही है, बच्चों को भी आभूषण पहनाते हैं, उनके कानों में जस्ते का आभूषण पहनाते हैं जिसे कुड़क कहते हैं। याद रखिएगा क्या कहते हैं? कुड़क कहते हैं। अचानक से एग्जाम में आ जाएगा कुड़क किसे कहते हैं, याद नहीं रहेगा। याद रखना है कानों में जस्ते का आभूषण जो कि बच्चों के कानों में पहनाया जाता है। ठोस सोने की कुड़क क्या कहलाती है? तो जो ठोस सोने की कुड़क क्या कहलाती है? मुर्की कहलाती है। क्वेश्चन 54 है, चांदी के बारीक तारों से निर्मित तारकसी के आभूषण कहाँ के प्रसिद्ध हैं? चांदी के बारीक तारों से निर्मित तारकसी के आभूषण प्रसिद्ध हैं नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की नगरी में। ठीक है, नाथ द्वारा के श्रीनाथ जी की नगरी में चांदी के बारीक तारों से निर्मित तारकसी के आभूषण प्रसिद्ध हैं। कांच के बीच सोने के तारों का बारीक काम की कला हेतु प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर कैसे तारों का बारीक काम है? कांच के, कांच के बीच जब सोने के तारों का काम किया जाता है तो यह कला कहाँ की प्रसिद्ध है? यह प्रतापगढ़ की थेवा कला जो है वह प्रसिद्ध है। ठीक है, प्रतापगढ़ की थेवा कला जो है वो कांच के बारीक काम करने के लिए प्रसिद्ध है। पांव में पहनाई जाने वाली पतली सांकली, सांकली पांव में पहनाई जाती है जिसमें घुंघरिया बाँध दी जाती है, तो यह क्या कहलाती है? इसे झांझरिया कहते हैं। क्या कहते हैं? झांझरिया। क्वेश्चन 57 है, राती चीतरी में सोने का घेरा, मूंग की आखा और रतन चनर बांधकर तैयार किया गया बच्चों के गले का आभूषण क्या कहलाता है, जिससे कि बच्चों को नजर ना लगे, तो इसे कहते हैं नजरिया। याद रखना है क्या कहते हैं? नजरिया। तो ये आज आपका इस चैप्टर का अंतिम क्वेश्चन था। चलिए आज हमने ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, इंपॉर्टेंट है, आप लोग इनको याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट करेंगे चैप्टर। Thank you.